पीयूष जैन के यहाँ छापेमारी की कार्रवाई तो खत्म हो गई, लेकिन उससे पहले कानपुर और कन्नौज में एक करोड़ रुपए के अलावा 23 किलो सोना भी बरामद किया गया है। कानपुर में इस इत्र कारोबारी पीयूष जैन पर शिकंजा कसता जा रहा है। देश की पाँच एजेंसियाँ इस कारोबारी का पूरा बही खाता खंगाल रही हैं, लेकिन इसी के साथ अब कुछ और कारोबारियों पर जाँच एजेंसियों की नजर है, जिनके यहाँ छापेमारी जारी है। इस बीच पीयूष जैन के घर पर दो अंडरग्राउंड बंकर मिले हैं। छापेमारी करने वाली डीजीजीआई की टीम के साथ मौजूद एक चश्मदीद ने यह दावा किया है। अमित दुबे नाम के चश्मदीद का दावा है कि दोनों अंडरग्राउंड बंकर में बड़ी मुश्किल से कैश निकाला गया। अमित दुबे नाम के चश्मदीद का दावा है कि दोनों अंडरग्राउंड बंकर से बड़ी मुश्किलों से कैश निकाला गया। उसका ये भी दावा है कि परिवार को इस पैसे के बारे में कोई जानकारी नहीं थी। हम आपको एक बार फिर बता दें कि 23 दिसंबर को कानपुर में इत्र कारोबारी पीयूष जैन के घर पर रेड मारी गई थी। 24 दिसंबर को कन्नौज के घर पर छापेमारी शुरू हुई। वहीं 25 दिसंबर को छापेमारी के दौरान एक सौ चौरानवे करोड़ रुपए नगद और ज्वेलरी बरामद की गई। 26 दिसंबर को देर रात पीयूष जैन को गिरफ्तार कर लिया गया। वहीं 28 दिसंबर को छापेमारी खत्म हो गई और पाँच केंद्रीय जाँच एजेंसियाँ इसमें जाँच कर रही हैं। कानपुर के दो और कारोबारी भी निशाने पर हैं। कानपुर में अभी इत्र कारोबारी पीयूष जैन के घर में नोटों के बंडल को लेकर ही लोग हैरान थे कि अब कानपुर के दो और कारोबारी निशाने पर आ गए हैं। कानपुर में गणपति ट्रांसपोर्ट के मालिक के घर पर डीजीजीआई यानी directorate general of GST intelligence और इनकम टैक्स की टीम ने छापा मारा। छापेमारी के लिए आए अधिकारी वहाँ से कुछ जरूरी कागजात भी लेकर गए हैं। वहीं कानपुर में ही मयूर वनस्पति के मालिक सुनील गुप्ता के घर और ऑफिस में भी डीजीजीआई की टीम ने छापा मारा है। सुनील गुप्ता का घर सिविल लाइंस इलाके में है, जबकि ऑफिस ग्रीन पार्क के सामने बताया जा रहा है। उधर कन्नौज के गिरफ्तार कारोबारी पीयूष जैन के घर से मिले करोड़ों रुपए की पहली सुलझने के बजाय उलझती जा रही है। देश की पाँच सबसे बड़ी एजेंसीज पीयूष जैन केस की जाँच में जुटी हैं, क्योंकि बात सिर्फ टैक्स चोरी या फिर ब्लैक मनी की नहीं रह गई है, बल्कि इससे भी वह आगे बढ़ गई है। एक सौ चौरानवे करोड़ कैश के अलावा सोने की तस्करी केस की भी जाँच की जा रही है।